हेलो एवरीवन, मैं हूं Vatsala और आपका स्वागत है Zaike Da Tashan में। आज मैं आप सबके लिए एक बहुत ही अलग सी सब्जी लेकर आई हूं। जी हाँ, इसे कहते हैं ganthgobhi या फिर kohlrabi। इसे इंग्लिश में germanturnip भी कहा जाता है। ये सब्जी हम मोस्टली सब्जी मंडी में देखते तो ज़रूर हैं, पर इसको बनाते नहीं हैं। आज मैं बनाती हूँ इसके साथ बहुत ही अच्छी सी recipe जो कि आपने फॉर श्योर कभी नहीं ट्राई की होगी। health purpose से अगर देखें तो ये वेट लॉस करने में हेल्प करती है, ये हमारा मेटाबॉलिज्म इंक्रीज करती है, इम्यूनिटी को बढ़ाती है और साथ ही साथ जो बहुत ही अलग बात है वो ये है कि डायबिटीज़ वालों के लिए बहुत ही अच्छी है, साथ में आंखों की रोशनी भी बढ़ाती है। ganthgobhi को मैंने यहाँ पे लेके अच्छे से वॉश किया है। एक पीलर की हेल्प से मैं इसके छिलके उतार रही हूँ। अच्छे से वॉश कर लिया है। इसके बाद फिर से मैंने चॉप कर लिया। अगर आप चाहें तो इसको लंबा काट सकते हैं, मेरे को स्क्वायर मैंने काटा अपनी सब्जी के लिए। अब एक कढ़ाई में ऑयल डाल के मैंने ऑयल को हीट किया है। जीरा तड़काने के बाद मैं डाल रही हूँ यहाँ पे हरी मिर्च बीच से स्लिट की हुई। इस बीच से स्लिट मैं इसलिए करूँगी इसका एक अलग सा फ्लेवर आता है। यहाँ पे मैंने डाले हैं जिंजर जुलियंस। जिंजर जुलियंस का एक बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है जब आप इसको तेल में डालते हैं। अब इसमें डाली है मैंने हल्दी। ये डाल रही हूँ मैं कश्मीरी लाल मिर्च, जिससे एक बहुत ही सुनहरा सा और लाल कलर हमारी सब्जी में आता है, बिल्कुल बाजार जैसी। यहाँ पे मैंने ली है तीन से चार प्याज। इसको मैंने चॉपर में जो धागे से खींचने वाला होता है उससे मैंने इसको अच्छे से बारीक चॉप कर लिया है। अच्छे से इसको भुनने देंगे हम मीडियम आंच पे। अगर आपकी मीडियम आंच आपको ज़्यादा लग रही है तो सिम कर दीजिए। ध्यान रखिए प्याज जलना नहीं चाहिए है। एक टिप मैं आपको देखती हूँ, जब भी हम लाल मिर्च को अपने तेल में डालते हैं उसके तुरंत बाद आपको प्याज या टमाटर डाल देना चाहिए, नहीं तो प्याज हमारी जो लाल मिर्च होती है उससे एक जली सी स्मेल आएगी। यहाँ पे मैं डाल रही हूँ टमेटोज़। अगर आप इसको डीसीड करना चाहते हैं तो बिल्कुल कर लीजिए। इनको डालने के बाद रफली चॉप किया है। अब मैंने इसमें डाला है नमक स्वाद अनुसार। शुरुआत में थोड़ा कम रखिएगा क्योंकि बाद में अगर ज़्यादा हो गया तो दिक्कत हो जाएगी। आप देख सकते हैं ये छोटे-छोटे से डंठले हैं, हम पूरी ganthgobhi को यूज़ कर सकते हैं। जी हाँ, इसमें जो लीव्स होती हैं उससे भी एक अलग सब्जी बन जाती है। मैं यहाँ डाल रही हूँ किशमिश। आपने बिल्कुल सही पहचाना है, ये है किशमिश। ये बहुत ही अलग सी सब्जी बनाने वाले हैं हम और बच्चे इसको खा के ज़रूर ये भी नहीं बता पाएंगे कि ये पनीर है कि ये ganthgobhi है। ये बिल्कुल भी पता नहीं चलती है जिस तरीके से मैं आपको सिखा रही हूँ। आप देख सकते हैं मैंने इसमें अब डाली है ganthgobhi।
गांठ गोभी या फिर kohlrabi, इसको अच्छे से लपेट देना है हमको हमारे ग्रेवी में। ये मैंने डाला है काजू का पेस्ट। मैं मोस्टली क्या करती हूँ, अपने जो काजू का पाउडर होता है उसको ऑलरेडी पीस के फ्रिज में रख लेती हूँ। जब मुझे ज़रूरत होती है तो मैं गुनगुने पानी में कुछ चम्मच डाल के अपने पाउडर को यूज़ कर सकती हूँ। यहाँ पे मैं यूज़ कर रही हूँ दूध। मैं यहाँ पे बिल्कुल भी पानी का इस्तेमाल नहीं करूँगी। ये मैंने डाला है पोस्ता दाना यानी कि खसखस। इससे एक बड़ा ही अच्छा सा क्रिस्प सा नटी सा फ्लेवर आता है हमारी सब्जियों में, जो कि आपने काफ़ी बार सोचा होगा कि रेस्टोरेंट वालों का एक अलग सा फ्लेवर क्यों आता है सब्जियों में, तो वो इसके कारण आता है। मैं इसमें फिर से दूध डालूँगी। क्या है ना कि जो ganthgobhi थी मेरे पास वो थोड़ी सी बड़ी वाली थी, तो वो पकने में टाइम लेती है, तो इसलिए मैं इसमें दूध का इस्तेमाल करूँगी। अब मैंने, आपने देखा होगा मैंने डाला है इसमें गरम मसाला। ये डाल रही हूँ मैं धनिया पाउडर। स्वाद अनुसार भी डाल सकते हैं अगर ज़्यादा चटपटा मसाला पसंद करते हैं। मैंने सिर्फ एक चम्मच डाला है। मैं यहाँ पे डाल रही हूँ, मेरे पास था शाही गोभी का मसाला, तो मैंने यहाँ पे शाही गोभी का मसाला डाला है। आप चाहें तो मैजिक मसाला डाल लीजिए और अगर चाहें तो वो भी मत डालिए, उसकी कोई दिक्कत नहीं है। आप बिल्कुल बाहर का मसाला अवॉइड कर सकते हैं। ढक के अच्छे से इसको इसकी धीमी आंच में पकने दीजिए। ये है काजू के टुकड़े जो कि मैंने पानी में सोख के रखे थे, थोड़े से फूल जाते हैं तो उससे अच्छा फ्लेवर आता है। कसूरी मेथी को हम अच्छे से क्रश करके डालेंगे। अब आप देख सकते हैं मैं इसको अच्छे से मिक्स कर रही हूँ और इसको इसके आंच में पकने दिया है। हमारी ganthgobhi बनके तैयार है। कोई मेहमान आए तो आप इसको ज़रूर बना के ट्राई करिए। ये बहुत ही यूनिक सी सब्जी है, कोई भी नहीं बता पाएगा कि ये किस चीज़ की बनी है, क्योंकि ये टेस्ट में बहुत ही स्वाद है। साथ ही साथ जब हम इसको खाएंगे तो आपकी हेल्थ के लिए भी ये बहुत अच्छी है। अगर आपको मेरे वीडियोस अच्छे लगे हो तो thank you so much. Do subscribe my channel, like and share. Bye.